हम सताए हुए हैं।
ये भी बीप आ रहा है और ये भी बीप आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो ये सप्लाई भी आ रही होगी।
आवाज़ है ये कनेक्टेड
अब देखो एक सिरा ग्राउंड लिया है, ये देखो यहाँ भी बीप, यहाँ भी बीप, दोनों ओर आपको बीप सुनाई दे रही है, यहाँ भी बीप, यहाँ भी बीप। ठीक है, Battery Sense resistor है, ये Shunt Resistor आपका battery Sense resistor है, जिसका एक सिरा ये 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 जुड़ा भी होगा, एक सिरा जाकर ग्राउंड है, GND दिखाई दे रहा है यहाँ पर, यहाँ जाके ग्राउंड है।
और ये और आप देखो कि यहाँ जाकर
और यहाँ आपको दूसरी किसी की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
यहाँ पर पैड डिफरेंस दिए हुए हैं।
आप जब हमारे पास आएंगे ना, जब आप मेरे पास आएंगे ना, तो मैं आपको इतना तैयार कर दूंगा, इतने रेडी कर दूंगा कि एक छोटा इंस्टीट्यूट तो आप भी डाल लोगे ईमानदारी के साथ। दोस्तों आपको कभी भी अगर एक रजिस्टर लगा होता है जो पॉइंट जीरो वन एक तरह से मिली ओम्स का रजिस्टर होता है, इसलिए इसको Shunt Resistor, ये Shunt Resistor लगा होता है।
इस लाइन पर बोर्ड
द हम Shunt Resistor की बात करें तो that kind of resistor which लिए आ, ये चैनल बनाया है और ये चैनल पे video डाल रहा हूँ जो बिल्कुल नए हैं, जो सीखना चाह रहे हैं और जो आ, समझना चाह रहे हैं रिपेयरिंग को, ताकि वो आगे जाके एक बड़े video के नीचे लिखूँ यूट्यूब पे पहला video तो शायद गलत नहीं होगा और बहुत से लोगों को बुरा भी लगने वाला है।
मैं उन लोगों के लिए या होगा अगर मैं इंस्टीट्यूट को ज्वाइन
<laughs> खैर सो अगर मैं बात करूँ दोस्तों बनाऊंगा ले दे के सारे एक जैसे ही, तो मैं फ्यूल गेज <laughs> फाइव का नहीं, मैं फ्यूल गेज फाइव का नहीं बनाने वाला, मैं आपको लेटेस्ट लेटेस्ट मोबाइलों का फ्यूल गेज सर्किट बताऊंगा।
इस फाइव का नहीं आज मैं आप
बट एक्चुअली फ्यूल गेज होता क्या है, वैसे आपके बाइक बहुत सारे लोग इनको रजिस्टर को अलग अलग नामों से बुलाते हैं।
तो दोस्तों होती है जैसे आप
टेक्निकली इनको हम Sense Resistor बोलते हैं, Sense Resistor. अब ये क्या सेंस है, अगर बैटरी में लगाएंगे तो battery Sense resistor.
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
तो हमारी यूट्यूब फैमिली यार, कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे होंगे यार। इतने सारे video दे रहा हूँ तो सब्सक्राइब कर रहे हो, thank you very much. Channel से जुड़ रहे हैं बहुत सारे लोग, नए नए लोग जुड़ रहे हैं और नए नए लोग सीख रहे हैं। मेरा चैनल ज़्यादातर मैं उन लोगों के लिए आ, ये चैनल बनाया है और ये चैनल पे video डाल रहा हूँ जो बिल्कुल नए हैं, जो सीखना चाह रहे हैं और जो आ, समझना चाह रहे हैं रिपेयरिंग को, ताकि वो आगे जाके एक बड़े इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकें और एक अच्छी चीज़ को सीख सकें। दोस्तों आज मैं आपको वो बताऊंगा, क्योंकि मैं, अगर मैं रटी रटाई चीज़ों का ही वीडियो डालता रहूँ, अगर मैं सिर्फ वही कंटेंट डालता रहूँ जो ऑलरेडी यूट्यूब पर है, तो फिर क्या फ़ायदा। थोड़ा बहुत नया कंटेंट भी होना बहुत ज़रूरी है और ये थोड़ा बहुत बहुत ज़्यादा होना चाहिए। नए नए सर्किट को के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है। वही पुराने अगर <laughs> मैं बात करूँ फाइव ए फाइव ए की सर्किट की बात करते रहेंगे जीवन भर तो क्या सीखेंगे, क्योंकि अब ज़माना नोट ट्वेल्व प्रो के ऊपर जा चुका है। आप मेरे से सहमत है कि नहीं सहमत है, मुझे कमेंट करके बताइए। आज मैं आपको बताने वाला हूँ बिल्कुल एकदम नया टॉपिक। अगर मैं इस video के नीचे लिखूँ वर्ड नंबर वन तो ये शायद गलत नहीं होगा। अगर मैं video के नीचे लिखूँ यूट्यूब पर पहला video तो शायद गलत नहीं होगा और बहुत से लोगों को बुरा भी लगने वाला है। <laughs> खैर, सो अगर मैं बात करूँ दोस्तों, आज मैं आपको बैटरी करेक्टर के बारे में बता रहा हूँ, पर मैं प्लस के बारे में नहीं बताऊँगा, ना मैं आईडी के बारे में बताऊँगा, ना टेम्परेचर। मैं आज आपको बैटरी करेक्टर के बारे में बता रहा हूँ, ग्राउंड की सप्लाई, निगेटिव सप्लाई। आपको, आप में से बहुत से लोगों को बैटरी की निगेटिव सप्लाई के बारे में नॉलेज नहीं होगा। हम तो अपने स्टूडेंट को बहुत टाइम से दे रहे हैं, क्योंकि बैटरी की ग्राउंड सप्लाई, नेगेटिव सप्लाई के बारे में अगर जानकारी नहीं होगी दोस्तों, तो आपसे भी एक आईसी निकालने लगाने वाले, मतलब वही पंचर वाले बन जाओगे भाई। जो एक पंचर बनाने वाला होता है ना, कि आया सीधे एक पंचर मारा, मतलब उसको पता है कि क्या काम करना है, उसमें कोई दिमाग लगता नहीं है, तो वो कोई भी कर सकता है, इसलिए उसकी कोई वैल्यू नहीं है। इसलिए वैसे ही आज के डेट में आईसी निकालना लगाना और आईसी रिवॉल्व करना, आईसी लगा देना, सेट चालू कर देना, एक कैपेसिटर हटा के शॉर्टिंग हटा देना, तो ये पंचर वालों जैसा काम हो चुका है। इसकी कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए इसमें ज़्यादा पैसा भी नहीं मिलता है। पैसा आप किस में मिलता है, आप माने ना माने, आपको बिलीव मानना पड़ेगा। आपके अंदर के वो सोए हुए व्यक्ति को जगाओ और ये बिलीव मानो कि भाई बात तो सही है कि मैं किसी के CPU को चालू करके अगर फ़ोन को ऑन भी कर देता हूँ तो वो क्या उसमें नॉलेज है। एक डायरेक्ट सोल्यूशन करे किसी फ़ोन को ऑन हो जा रहा है, पर मैटर ये है कि डायग्नोस करके अगर हम उसको बनाएं या सर्किट का नॉलेज लें कि कैसे काम करता है, तो हम उसी कैटेगरी में एक इंजीनियर शब्द जोड़ सकते हैं। मतलब ये प्री मेच्योर टेक्निकल, एक इंजीनियर तो एक बहुत बड़ी डिग्री हो गई, बट एक प्री मेच्योर टेक्निकल और एक इंजीनियर की डिग्री से भी बहुत बड़ा नॉलेज हासिल कर सकते हैं। और भैया तब तो पैसों की जो बारिश होगी ना यार, अलग ही लेवल पे है, क्योंकि उस टाइम पे आपको, आपके आप नहीं, आपको कोई नहीं बोल, आप आप अपने आप को कभी नहीं बोलोगे, आपको ना पड़ोसी आके बताएगा कि भैया तुम बहुत बड़ा काम कर रहे हो, जिसमें चार लोग बुराई करेंगे और तीन लोग अच्छाई करेंगे। खैर, सो आइए दोस्तों बात करते हैं बैटरी के नेगेटिव सप्लाई की। और बैटरी के नेगेटिव, क्योंकि आपने बैटरी का पॉजिटिव सुना होगा तो आपने आईडी सुना होगा, और एनटीसी मतलब नेगेटिव थर्मिस्टर कोएफिशिएंट, मतलब ये एनटीसी थर्मल की लाइन है और ग्राउंड की लाइन है। तो आइए मैं बात करता हूँ ग्राउंड की। तो दोस्तों हमारे मोबाइल फ़ोन में अभी की डेट में एक फ्यूल गेज सर्किट है, आपको तो पता ही है। मैं इस पर एक video बनाने वाला हूँ, ये video बहुत जल्द आने वाला है। और मैं फ्यूल गेज फाइव ए का नहीं बनाऊंगा, ले दे के सारे एक जैसे ही, तो मैं फ्यूल गेज <laughs> फाइव ए का नहीं, मैं फ्यूल गेज फाइव ए का नहीं बनाने वाला। मैं आपको लेटेस्ट लेटेस्ट मोबाइलों का फ्यूल गेज सर्किट बताऊंगा। बट एक्चुअली फ्यूल गेज होता क्या है, जैसे आपके बाइक होती है, जैसे आपकी कार होती है, उसके अंदर आप पेट्रोल डालते हो, डीजल डालते हो, तो उसके अंदर एक मीटर आपको दिखता होगा जिसमें आपको दिखता होगा कि आपका फ्यूल कितना है। सो वो फ्यूल मीटर बोलते हैं। वैसे ही फ्यूल गेज। दोस्तों अगर हम बात करें what is the fuel gauge, इसके बारे में मैं अगली बार बात करूंगा, इसकी पूरी डेफिनेशन बताऊंगा, ये फ्यूल गेज सर्किट कैसे काम करता है सब कुछ मैं बताऊंगा, कैसे मॉनिटरिंग करता है, कैसे डाटा की सप्लाई करता है, कैसे इनपुट लेता है, किस तरीके से लगा होता है और उसके बीच में कौन सा रजिस्टर लगा होता है, वो सारी बात करेंगे। बट अभी आज हम बात कर रहे हैं हमारे मोबाइल के ग्राउंड की सप्लाई, या हम बात करें हमारे मोबाइल के ऐसे रजिस्टर, जैसे आपने ये देखे होंगे ना, यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, ये देखिए आप इस तरीके कोड रजिस्टर नोटिस करो। अब आप बोलेंगे सर आ, ये देखिए कोड रजिस्टर। तो देखो बहुत सारे लोग इन कोड रजिस्टर को अलग अलग नामों से बुलाते हैं। टेक्निकली इनको हम सेंस रजिस्टर बोलते हैं, सेंस रजिस्टर। अब ये क्या सेंस है? अगर बैटरी में लगाएंगे तो बैटरी Sense resistor, अगर चार्जिंग में लगाएंगे तो चार्जिंग सेंस रजिस्टर। बेसिकली ये एम्पियर पे काम करते हैं, ये कोड रजिस्टर है दोस्तों। बेसिकली अगर इनके टेक्निकल वर्ड का नाम लिया जाए तो इनको कहते हैं Shunt resistor. क्या कहते हैं? Shunt resistor. हाँ, Shunt resistor. सो दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल के फ़ोनों के में ऐसा चेक कर रहे हैं कि आपको इन रजिस्टर के इधर भी बीप मिल रहा है और इधर भी बीप मिल रहा है और आप उस रजिस्टर को निकाल दे रहे हैं, तो मतलब समझो आपके साथ स्कैम हो गया है और आपने कस्टमर के साथ स्कैम कर दिया है कि भैया ये क्या कर दिया, एक अच्छा खासा मोबाइल का कंपोनेंट ही निकाल के फेंक दिया, सिर्फ ये ये देख कर कि दोनों ओर बीप मार रही है। भाई किसने बोल दिया कि वो दोनों ओर बीप नहीं आ सकती है? भाई हमारे मोबाइल में अभी बहुत से ऐसे कंपोनेंट हैं जहां दोनों ओर ग्राउंड हो सकता है। अब वो ग्राउंड क्या है, एक्चुअल ग्राउंड है, सेंस की लाइन है, क्या है, यही तो नॉलेज है। और यही नॉलेज आप लोगों को कोई दुकान वाला नहीं दे सकता ना, यही नॉलेज आपको कोई घर बैठे यूट्यूब से नहीं मिल सकता ना। इस नॉलेज के लिए टीचर के पास जाना पड़ता है, जैसे आज अपने बच्चों को स्कूल भेज रहे हो, बट कोई बात नहीं है, आज नेगेटिव हो लो, आज लोगों की बात सुन लो, जब कल धंधा लॉस में जाएगा तो वही लोग आएंगे, और जब आप उन्हीं लोगों को किसी दूसरे के इंस्टीट्यूट में पढ़ते हुए देखोगे तब बोलोगे यार ये तो मेरे साथ में गेम कर दिया। <laughs> ऐसा ही हो रहा है दोस्तों, हमारे दिमाग में ना पॉजिटिव जितनी जल्दी नहीं आता उतनी जल्दी नेगेटिव आता है। खैर ये इस टॉपिक पे भी कभी बात करेंगे दोस्तों। अगर ये रजिस्टर की बात करेंगे तो इनको Shunt resistor कहते हैं और आप इसको कोड रजिस्टर भी बुला सकते हैं, ये सेंस रजिस्टर भी होता है। सो बेसिकली चार्जिंग सेंस की लाइन में भी लगा होता है और बैट सेंस की लाइन में। अभी मैं बात करूंगा ये अभी कहाँ लगा होता है। अगर आपको मोबाइलों में ये रजिस्टर ऐसे मिले जिसके दोनों ओर बीप मिले, मतलब इधर भी बीप मिले और इधर बैटरी कनेक्टर के माइनस के साथ, तो इधर भी बीप मिले, तो इसका मतलब ये समझ लो ये बैटरी सेंस की लाइन में लगे हुए हैं और ये बैटरी को सेंस करा रहे हैं और ये फ्यूल गेज को पूरा कराते हैं प्लस माइनस के साथ। इसलिए ये गेज ये जहां भी लगे होंगे ना, जहां गेज आपका आ, गेज का बेसिकली आईसी होगा या गेज की हम बात करें सप्लाई होगी, वहां पर ये सर्किट को पूरा किया जाता है। सो, इसलिए ज़्यादातर जब भी, भी आप इस रजिस्टर को देखोगे तो कुछ सर्किट डायग्राम इसको गेज के अंदर दिखाते हैं, क्योंकि फ्यूल गेज को पूरा करते हैं, मतलब बैटरी के सर्किट को पूरा करते हैं, बेसिकली बैटरी के को सेंस करवाते हैं। दोस्तों क्या होता है, आपने बैटरी का प्लस देखा होगा बी बैट, अगर मैं बात करूं, आपने इसके बाद की लाइन देखी होगी, ये भी अभी बहुत लोग जानते हैं, इसको कहते हैं आईडी। आईडी मतलब आइडेंटिफिकेशन, जिससे हम बैटरी में, जिससे CPU ये जानता है कि बैटरी का चार्ज पॉइंट कितना है, ठीक है। और जो और तीसरी चीज़ है, उस चार्ज को, उस, क्योंकि चार्जिंग में क्या होता है, केमिकल्स होते हैं। आप बैटरी के अंदर बात करेंगे तो केमिकल्स होते हैं, चार्जिंग वही चार्जिंग जो केमिकल्स, और वही जब रासायनिक ऊर्जा विद्युत में बदलती है तो गर्मी पैदा होती है, टेम्परेचर, तो वही टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए टेम्परेचर सर्किट बनाया जाता है, और वही टेम्परेचर कम ज़्यादा ना हो इसलिए उसकी लाइन पे एक एनटीसी मतलब थर्मिस्टर लगाया जाता है, जिसी इसी इसी वजह से इस लाइन को एक एनटीसी कहा जाता है। अब आप बोलते हैं कि सर सर्किट में तो नहीं लगा होता, भैया मेरे बैटरी में भी होता है। आप खोल के देखेंगे तो बीएमएस सर्किट जो होता है, बैटरी मैनेजमेंट सर्किट, उसमें भी आपको ऐसा कोई एक कंपोनेंट दिख जाता है। खैर मैं बीएमएस सर्किट की भी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा। मैं बात कर रहा हूँ हमारे फिलहाल ग्राउंड की सप्लाई। दोस्तों बहुत सारे लोग शायद ये अब तक यही जानते हैं कि भाई ग्राउंड ग्राउंड होता है, ग्राउंड के कहीं नहीं जाता है, ग्राउंड तो हर जगह होता है। आपके आईसी में भी कोई बहुत सारे पैड ग्राउंड होंगे। अब ग्राउंड क्यों होता है, लोग तो ये भी बोलते होंगे कि ग्राउंड पॉजिटिव के साथ में नेगेटिव होना जरूरी हो तो ही लोड पूरा होता है, ये बिल्कुल सही बात है। पर दोस्तों ग्राउंड हमारे फ़ोनों में बैटरी के सेंस लाइन पर यहाँ पर जो है ये बैटरी को सेंस करने के लिए है और ये फ्यूल गेज को पूरा करता है। देखा जाए तो इस लाइन पर एक रजिस्टर लगा होता है जो पॉइंट जीरो वन एक तरह से मिली ओम्स का रजिस्टर होता है, इसलिए इसको Shunt Resistor, ये Shunt Resistor लगा होता है। द हम Shunt Resistor की बात करें तो that kind of resistor which, या तो हम बोल सकते हैं कि value of this resistor is very low, ये बहुत काफ़ी लो होते हैं और ये इसकी जो ओम्स रेजिस्टेंस होता है काफ़ी कम होता है, मिली ओम्स में होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं पॉइंट जीरो वन ओम्स, इसलिए ये बहुत कम ओम्स का होता है, इस वजह से बीप दे देता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर ये रजिस्टर एम्पियर पे काम करता है और एम्पियर ही सेंस, एम्पियर के माध्यम से सर्किट को सेंस कराता है। अगर यहाँ पर आपको कुछ करंट, अगर एम्पियर मिलता है तो बैटरी को सेंस महसूस होता है और यही वजह से जब तक आईसी ये सेंस नहीं करेगी कि आपकी बैटरी लगी है या नहीं लगी है, तब तक आपके फ़ोन में लो बैटरी का एरर दे सकती है, उसको लगेगा कि भैया बैटरी नहीं है। तो बेसिकली क्या होना चाहिए, ग्राउंड जो है वो अभी की डेट में हमारे आईसीयू में जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो ग्राउंड की सप्लाई है, अब ये डायरेक्ट ग्राउंड ना होकर, अभी डायरेक्ट ग्राउंड ना होकर एक Shunt Resistor के माध्यम से बैटरी के आपके सॉरी आईसी के अंदर जा रहा है और ये आईसी आपकी सब Power IC यहाँ पर हो सकती है, या फिर इसके दूसरी लेवल पे बात करें तो चार्जिंग आईसी हो सकती है जिसके एसएमबी के अंदर जाता है बेसिकली। और दोस्तों ये जो आईसी होती है, या तो हम बात करेंगे मेन पावर के अंदर हो सकती है, कौन के अंदर, मेन पावर। सो हमें ये देखना है कि हमारा फ्यूल गेज सर्किट कहाँ लगा है, जहाँ ये गेज सर्किट होगा वहीं पे ये सर्किट पूरा होगा, वहीं पे ये सप्लाई जाएगी।
सो, अगर मैं बात करूँ सप्लाई कैसे वर्क करती है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ये जो ग्राउंड होता है दोस्तों, एक रजिस्टर के थ्रू लगा होता है जिसको हम Shunt Resistor कहते हैं। इसको कोडिंग के एसएस के नाम से लिखा जाता है, एसएस मतलब शंट। और यहाँ पर जो दो यहाँ वैल्यू है, इसके वैल्यू होता है, जैसे कोई भी एक रजिस्टर के फॉर्म को ले लो, आर जीरो वन जीरो या जो भी रजिस्टर के फॉर्म को ले लो, जैसे हम कंपोनेंट को फाइंड आउट करते हैं ना लेआउट से, वैसे ही उस पर यहाँ पर लगा होता है। जैसे ये है आर जीरो, ये आर टू जीरो वन, तो यहाँ पर ये जो रजिस्टर है इसलिए यहाँ पर Shunt Resistor लिख दिया जाता है कि shunt resistor zero one, shunt resistor zero two, कितने Shunt Resistor लगे हैं इस बोर्ड में। तो ये Shunt Resistor जो इसकी वैल्यू होती है point zero one ohms milli ohms होती है, और ये इसका जो एक सिरा होता है वो ग्राउंड के साथ अटैच होता है। सो बेसिकली इसका जो एक्चुअल ग्राउंड है वो इसको ना, अगर मैं बात करूं, इसका जो एक्चुअल ग्राउंड है वो इसको इस रजिस्टर के थ्रू मिलता है। अगर ये रजिस्टर हटा देंगे, इन केस अगर आप ये करते हैं कि रजिस्टर हटा देंगे तो आप देखिएगा कि यहाँ पर जो ग्राउंड आना बंद हो जाता है। पर ये केवल वहीं हो सकता है जहाँ पर आपको एक ऐसा कंपोनेंट मिले जिसके दोनों ओर बीप आ रहा हो, मतलब एक ऐसा Shunt Resistor मिले जो बैटरी की सेंस लाइन पे लगा हो, जिसमें यहाँ पर सेंस पॉजिटिव और सेंस नेगेटिव की लाइन काम कर रही है। नोटिस करो दोस्तों इस लाइन के साथ, क्योंकि यहाँ पर ये लाइन जो है, ये लाइन जो है ये निगेटिव लाइन में लगी है, इसलिए यहाँ पर आपको सेंस निगेटिव, और ये लाइन जो है पॉजिटिव लाइन में लगी है, इसलिए यहाँ पर आपको सेंस पॉजिटिव है, और सेंस पॉजिटिव को अलग से ग्राउंड किया गया है। मतलब बेसिकली अगर आपके पास बैटरी लो के फ़ोन आ रहे हैं या जो जिसमें बैटरी के एरर आ रहे हैं, आप बात करेंगे बैटरी के तो एरर नहीं होंगे, चार्जिंग के एरर होंगे, नहीं तो वहाँ पर बैटरी लिखी होती है, मेंशन होती है। पर जैसे ही आप चार्जर लगाते हैं और आपको लो बैटरी एरर या आपको चार्जिंग का कुछ एरर आता है, तो आप ये समझिए कि आपके जो कॉम्ब आपका कनेक्टर है उसका माइनस भी आपके आईसी के अंदर डिटेक्ट नहीं हो रहा है। अभी बहुत सारे फ़ोन ऐसे आ रहे हैं मार्केट में जिस पर लोग काम नहीं कर रहे हैं, काम नहीं कर पा रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक फ़ोन आ रहा है जो आपका डीसी से तो ऑन हो रहा है पर बैटरी से ऑन नहीं हो रहा है। ऐसी कंडीशन में आपने हर कंडी हर तरीके के काम जब कर लेते हैं तो एक बार ज़रूर इसको टेस्ट कीजिए। आपके बैटरी कनेक्टर का माइनस ये चेक कीजिए कि उसके साथ कोई रजिस्टर लगा है, नहीं लगा है तो वो डायरेक्ट होगा। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल नहीं लगा है तो नहीं लगाने की जगह पर इस तरह का ये सर्किट बन जाएगा। यहाँ पर मैं आपको यहाँ से ये देखिए इस तरह का ये सर्किट बनेगा। नहीं लगेगा होगा तो डायरेक्ट इस तरह का सर्किट बनेगा, पर तब भी, भी होगा जिसमें चार्जिंग सेंस पॉजिटिव और चार्जिंग सेंस निगेटिव की सप्लाई आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों इस video में बने रहने बने रहना, क्योंकि इस video के थ्रू मैं आपको बताने वाला हूं कि ये कैसे टेस्ट करेंगे, तो क्योंकि मैं इसको practically आईसी के अंदर आपको टेस्ट करवाऊंगा। अभी कभी भी अगर ऐसा प्रॉब्लम चाहे तो कैसे चेक करेंगे जब ये रजिस्टर नहीं लगा है, तो आपको यहाँ पर तो चेक करना नहीं है क्योंकि ये तो ऑलवेज आपका ग्राउंड मिलेगा ही मिलेगा। आपको चेक करना है आईसी में, आपको सिर्फ पैड लाइन चेक करनी है कि जहाँ पर भी आपका सी एस पी या सी एस एन जहाँ पे भी जा रहा है, जो भी जिस भी गेज जहाँ पे भी गेज सर्किट बना दिया गया है या जिस भी आईसी के अंदर ये कनेक्ट किया है, भले ही वो सब पावर हो या मेन पावर हो या एक चार्जिंग आईसी हो, तो आपको ये देखना है कि सी एस पी और सी एस एन दोनों आपको आईसी निकालने के बाद में दोनों ग्राउंड के साथ में मिलना चाहिए। तो बेसिकली ग्राउंड के साथ अगर ये मिलेंगे तो ये आपका सर्किट पूरा माना जाएगा। क्योंकि आप नोटिस करो एक लाइन जो आ रही है ये इसके साथ आ रही है ऑलरेडी माइनस, यहाँ रजिस्टर लगा हुआ है, और जो दूसरी लाइन है उसको यहाँ पर माइनस किया हुआ है। तो कई बार क्या होता है कि जब हम पत्र, पतरा या सील्ड जो है निकालने की वजह से हमारी ग्राउंड की लेयर भी होती है, वो लेयर टूट जाती है, जिस वजह से हमारा फ़ोन बंद हो जाता है और बैटरी से ऑन नहीं होता है। तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। अभी की डेट में ऐसे रजिस्टर आ रहे हैं मार्केट में और बहुत सारे फ़ोन में बहुत पहले से आ रहे थे, पर नॉलेज नहीं है था, लोगों को पता नहीं था, इंस्टीट्यूट में नॉलेज नहीं दिया जा रहा था। भाई मेरे तो हर एक स्टूडेंट को मैंने बताया है कि इस तरह के कंपोनेंट इस तरह से सप्लाई होती हैं, और जो बहुत पुराने स्टूडेंट हैं उनको मैं अपडेट में बता रहा हूँ। सो अपडेट में भी उनको ये मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो दोस्तों आई होप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो। आइए इसका थोड़ा प्रैक्टिकल मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर मैं स्कीमेटिक के अंदर बात करूँ तो कैसे इसको फाइंड आउट करना है, तो आप किसी भी अगर देखिए, अगर हम किसी भी लेआउट के अंदर जाएं, जैसे फॉर एग्जांपल ये नाइन ए का है, नाइन ए का सर्किट है, और अगर हम नाइन ए के सर्किट की बात करेंगे तो हम इसके बैटरी कनेक्टर पर जाएंगे जो कि है C O N one six zero one. अब जब हम यहाँ पे C O N one six zero one लिखेंगे तो हमको यहाँ पर इस तरह का बैटरी कनेक्टर आएगा। आप नोटिस कीजिए, ये देखिए इस तरह का बैटरी कनेक्टर आएगा। अब आप इस बैटरी कनेक्टर पर ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर, तो मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ पर आसानी से लाइन मिल जाए। तो देखिए अगर इस बैटरी कनेक्टर के थोड़े से इंफॉर्मेशन दूँ तो नोटिस करो, देखिए इस बैटरी कनेक्टर में जो नंबर्स होते हैं बहुत अलग अलग टाइप के, यहाँ पर ये उसको नंबराइज करते हैं, जैसे एंटी क्लॉकवाइज या फिर जिग जैग जैसे। तो यहाँ पर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पर आपको एक दो, देखो ये अलग अलग है, ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, इस तरह से अलग अलग टाइप के दिए हुए हैं। तो यहाँ पर ये वाली जो लाइन है, देखिए अगर मैं बात करूँ यहाँ पर जो ये वाली लाइन है, ये लाइन आपकी जुड़ी हुई है यहाँ पर बी बैट से, ठीक है। और ये वाली जो लाइन है ये जो यहाँ जा रही है, ठीक है, ये जो लाइन है ये जुड़ी हुई है आपकी आईडी से। ये जो लाइन है दोस्तों ये यहाँ पर जुड़ी होगी एनटीसी से, थर्मल लाइन, और ये जो लाइन है ये आपकी ग्राउंड है। आप नोटिस करो। अब इस लाइन को हम देखेंगे कि ये लाइन कहाँ जा रही है हमारे को, ठीक है। तो हम अगर इसको चेक करें तो बस आपको ये चेक करना है कि ये ग्राउंड की सप्लाई, ये देखो अब ग्राउंड होना चाहिए, पर आप देखो कि यहाँ जाकर ग्राउंड है, GND दिखाई दे रहा है यहाँ पर, यहाँ जाके ग्राउंड है, और यहाँ पर पैड डिफरेंस दिए हुए हैं ये सारे यहाँ पर। तो ये आप देखो एच एस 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 अलग अलग लगे हुए हैं जो कि आपके लेयर्स के अंदर है। बेसिकली आपको ऐसे ढूंढेंगे ना तो आपको नहीं मिलेंगे।
अगर मैं बात करूं, हालांकि ये, ये तो रीड ही नहीं करता है, आप नोटिस करो तो ये लाइन पर आप देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ से दिखाना चाहता हूँ। देखिए तो इस लाइन पर अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर एक्चुअल ये ग्राउंड आ रहा है और यहाँ पर एक आपको ये देखिए ये Shunt Resistor लगा हुआ है और ठीक है, ये रजिस्टर के बाद एक यहाँ से आपको ये ग्राउंड दिया जा रहा है। अच्छा, ग्राउंड का भी टीपी है और यहाँ पर भी टीपी है, तो बेसिकली दो ग्राउंड के टीपी हो जाते हैं। तो आप ये भी चेक कर सकते हैं कि आपको यहाँ पर भी और यहाँ पर भी सेम टाइम ग्राउंड मिलना चाहिए। अब सिर्फ ग्राउंड की बात नहीं है, इस लेयर को कुछ नहीं होता है ज़्यादातर फ़ोन में, पर इसमें से ये जो लेयर्स होती है ना, ये दो लेयर्स, ये लेयर्स गिरने की वजह से ये लेयर ओपन हो जाती है, ये डैमेज जिनको हम बात करें। अब ये देखो, ये है सी एस पॉजिटिव और ये है सी एस नेगेटिव। सो एक लाइन जो माइनस के साथ आ रही है, मतलब बैटरी के माइनस के साथ, वो सी एस नेगेटिव है और दूसरी ओर है सी एस पॉजिटिव। बस आपको क्या चेक करना है, आपको ये चेक करना है कि ये लाइन आपकी कहाँ जा रही है। अब देखिए इसको हम टिक करेंगे तो नोटिस करो ये लाइन आपकी कहाँ जा रही है। तो ये देखिए ये जा रही है गेज सर्किट में, जैसे कि मैंने कहा था। तो ये मीडियाटेक का सर्किट है, इसमें गेज सर्किट में जा रही है और ये टी टेन आर टेन है और यहाँ पे लगा है M T six three five seven. Notice करो M T six three five seven C R B. तो यहाँ पर देखिए टी टेन और आर टेन यहाँ पर लगा हुआ है। सेम अगर मैं आपको बताऊं, जैसे यहाँ पर ये मैंने नाइन ए खोला हुआ है, यहाँ पर नाइन ए से पहले देखिएगा, देखिए मैं इसको एक प्रैक्टिकल भी आपको कराना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर हम सिक्स से ओपन कर लेते हैं, अभी मेरे पास इसका बोर्ड है तो मैं इसको एक practically आपको दिखाना चाहता हूँ। नोटिस कीजिएगा, यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर ये बैटरी कनेक्टर है और यहाँ पर बैटरी कनेक्टर में ये जो एक्चुअल में ये जो ग्राउंड है, ये डायरेक्ट ग्राउंड ना जाकर एक Shunt Resistor से, जो कि हमारा battery Sense Resistor है, उस रजिस्टर के थ्रू देखो यहाँ पर भी ये यहाँ पर तो ग्राउंड हो ही रहा है, यहाँ पर तो ग्राउंड हो ही रहा है, पर आप नोटिस करो यहाँ पर भी आपका सी एस पॉजिटिव और सी एस नेगेटिव आ रहा है। तो ये बात मान लो कि आपको यहाँ पर सी एस पॉजिटिव और C S negative line check करनी है। ये रजिस्टर बेसिकली यहाँ पर इस तरह का लगा हुआ है, मैं भी आपको दिखाता हूँ। और ये बेसिकली अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर भी फ्यूल गेज है, मीडियाटेक का सर्किट लगा हुआ है और टी टेन आर टेन पे आ रहा है। सो दोस्तों एक बार इसको practically भी देख लेते हैं, नोटिस करो, देखिए तो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। देखो यहाँ पर जो ये रजिस्टर लगा हुआ है, थोड़ा सा पहले मैं यहाँ पर दिखा दूँ, फिर इस रजिस्टर को यहाँ पर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, बिलीव करो, अगर आप ऐसे आएंगे हमारे पास और बारह बारह घंटे बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे ना, तो आप ना आपको दूसरे किसी की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जब हमारे पास आएंगे ना, जब आप मेरे पास आएंगे ना, तो मैं आपको इतना तैयार कर दूंगा, इतने रेडी कर दूंगा कि एक छोटा इंस्टीट्यूट तो आप भी डाल लोगे ईमानदारी के साथ। दोस्तों आपको कभी भी अगर बोर्ड में, मैं बोर्ड को देखने का नज़रिया बदलवा दूंगा, गारंटी दूंगा। तो अगर मैं बात करूं, कभी भी आपको रजिस्टर ऐसा मिले जहां पर आपको इधर इधर भी बीप मिल रहा है, अगर आप ग्राउंड के साथ चेक कर रहे हैं और या डायोड मोड पे जो ग्राउंड के साथ है उधर भी बीप मिल रहा है, तो इसका मतलब ये समझो कि ये रजिस्टर आपका बैटरी Sense Resistor है, ठीक है, बैटरी Sense Resistor है। ये shunt resistor आपका बैटरी Sense Resistor है, जिसका एक सिरा ये देखिए ये जुड़ा भी होगा, एक सिरा यहाँ पर, तो एक सिरा ये ग्राउंड के साथ लगा हुआ है, एक सिरा यहाँ से साथ अलग से ग्राउंड किया हुआ है, और ये वाले सिरा भी आपका आईसी में जा रहा है और ये सिरा भी आपका आईसी में जा रहा है, जिसमें ये है CSN और ये है CSP। आइए इसको चेक कर, करवाता हूँ कि क्या ये वाकई में ग्राउंड है या नहीं है। तो देखिएगा, देखिए ये मेरा मल्टीमीटर आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, आवाज भी आ रही होगी। अब देखो एक सिरा ग्राउंड लिया है, ये देखो यहाँ भी बीप, यहाँ भी बीप, दोनों ओर आपको बीप सुनाई दे रही है, यहाँ भी बीप, यहाँ भी बीप, और ये जा रहा है T10 और M10 में। तो हम यहाँ पे Power IC में देखेंगे और यहाँ पे T10 और R10, सॉरी T10 और R10 I think एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा T10 और R10, राइट, तो हमारा T10 और R10 में, तो हमारा बेसिकली T10 और R10 कौन सा है एक बार मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पर ABCD गिनेंगे तो ये हमारा यहाँ पर T10 और R10 है, ये आ रहा है, नोटिस करो। तो देखिए हमने एक सिरा ग्राउंड पे रख लिया है, तो यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये देखो ये ये वाला सिरा था मेरा, ऊपर मैंने बना दिया, कोई बात नहीं। ये देखो बीप आ रहा है, अभी देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये देखो ये भी बीप आ रहा है और ये भी बीप आ रहा है।
तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो ये सप्लाई है ये कनेक्टेड है और जब आप आईसी लगाएंगे तो ये सेंस आईसी से करना चाहिए। आईसी को ये सेंस पॉइंट मिलता है, अगर ये नहीं मिलेगा तो आपका बैटरी लो बैटरी माना जाएगा या फिर डीसी से ऑन होगा, बैटरी से ऑन नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, कैसा लगा ये सर्किट मुझे बताएगा ज़रूर, और सीखने को मिला कि नहीं मिला। Please I request all of you to share this video as much as आप जितना उसको शेयर करेंगे उतना ही आप जैसे उन दुकानदारों को, उन भाइयों को जिनको आप व्हाट्सएप में यहाँ वहाँ आप रेफ़र करते हो, जिनको बताते रहते हो, उनको आपको बहुत हेल्प मिलेगी। प्लीज़ अपने फेसबुक में इसको शेयर कर दो, अपने ग्रुपों में इसको शेयर करो, ताकि और अपने इवन और इवन अपने उन इंस्टीट्यूटों के ग्रुप में शेयर कर दो जहां आपको लगा कि आपको वहां नहीं पढ़ाया गया है, ताकि आपको वहां पे भी उनको भी नॉलेज मिल जाए, ताकि वो भी आपको अगली बार से पढ़ाने लग जाए। कोई दिक्कत नहीं है, पर शेयर ज़रूर करना। तो फ़ायदा इससे होता है, मैं ये नहीं कहूँगा आप इसको जहाँ शेयर करना चाहें वहाँ शेयर कीजिए, बट मैं चाहता हूँ गरीब से गरीब एक जो स्टूडेंट जो है, जो इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं कर पाएगा चाह कर भी, उसको ये मिल जाए तो एटलीस्ट उसको कुछ ना कुछ तो नॉलेज मिले और एक सही नॉलेज के साथ वो आगे बढ़े। तो थैंक यू वेरी मच। तो इसी के साथ नमस्ते, अलविदा। और जिस तरीके से शुरुआत में थोड़ा बहुत इंट्रो दिया था, कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। कुछ नया करना हमेशा दोस्तों, मैं ये मानता हूँ कि लाइफ में कुछ ना कुछ नया करना चाहिए। और टीचर ये नहीं होता कि टीचर ऑलवेज गंभीर हो, टीचर सेंसिटिव हो, टीचर ऑलवेज इज लाइक अ झोला छाप, मतलब जो सिर्फ एक आ, हर समय प्रवचन देता रहे, हर समय मोटिवेट करता रहे। नहीं भाई, नहीं नहीं नहीं, हम एज ए टीचर नहीं, हम तो कूल है और हम तो हम बस इतना है कि हम जो नॉलेज देंगे वो दिल से देंगे और ईमानदारी के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी से देंगे। और हमारे लाइफ में ना खून नहीं बहता, हमारी लाइफ में रिस्पॉन्सिबिलिटी बहती है हमारे काम की, और हमारा काम आप हो। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं क्लास में। Thank you.